हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल DNP INDIA में। मैं हूँ आपके साथ शिखा। दोस्तों, इतिहास से अच्छा शिक्षक कोई दूसरा नहीं हो सकता है। इतिहास सिर्फ अपने में घटनाओं को नहीं समेटा होता, बल्कि इन घटनाओं से भी आपको बहुत कुछ सिखा जाता है। इसी कड़ी में आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि आज 15 फरवरी को देश दुनिया में क्या कुछ हुआ था, कौन सी बड़ी घटनाएं घटी थी जिसने इतिहास के पन्नों पर अपना प्रभाव छोड़ा, आज के दिन कौन-कौन से खास लोगों का जन्म हुआ और कौन-कौन से खास व्यक्तियों ने आज ही के दिन इस दुनिया को अलविदा कहा है। दोस्तों, 1764 में अमेरिका में सेंट लुइस शहर की आज ही के दिन स्थापना हुई थी। वहीं 1806 में फ्रैंको प्रशियन संधि के बाद प्रशिया ने ब्रिटिश जहाजों के लिए अपने बंदरगाह को बंद कर दिया था। वहीं 1903 में दुनिया का सबसे पसंदीदा सॉफ्ट टॉय टेडी बियर को मॉरिशस मिखटाम की ओर से बाजार में आज ही के दिन उतारा गया था। वहीं दोस्तों, आज ही के दिन यानी 15 फरवरी 1906 में ब्रिटेन की लेबर पार्टी की स्थापना हुई थी। वहीं 1944 में बर्लिन पर ब्रिटेन ने सैकड़ों विमानों में बमबारी की थी। इसी के साथ दोस्तों, हम आपको ये भी बता दें कि आज ही के दिन यानी 15 फरवरी को 1961 में बेल्जियम में हुए बोइंग 707 विमान में दुर्घटनाग्रस्त हो जाने से लगभग 50 लोगों की जान चली गई थी। वहीं 1967 में भारत में चौथी लोकसभा के लिए चुनाव हुआ था। इसी के साथ आज के दिन यानी 15 फरवरी 1976 में मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में केंद्रीय कृषि अनुसंधान संस्थान की स्थापना की गई थी। 1951 में इराक के कुवैत से हटने की घोषणा की। वहीं 1999 में परमाणु अस्त्र पर रोक लगाने के उद्देश्य से मिस्र में निगरानी केंद्र की स्थापना करने की घोषणा की गई थी। हम आपको ये भी बता दें कि आज ही के दिन यानी 15 फरवरी को 2000 में मशहूर फिल्म निर्माता निर्देशक बी आर चोपड़ा को दादा साहब फाल्के पुरस्कार से नवाजा गया था। वहीं 2002 में अफगानिस्तान में हज यात्रियों की भीड़ ने पर्यटन मंत्री अब्दुल रहमान को पीट-पीट कर मार डाला था। हम आपको ये भी बता दें कि 2003 में एरियन 4 रॉकेट से दूरसंचार उपग्रह इंटेलसेट अंतरिक्ष में आज ही के दिन छोड़ा गया था। वहीं 2005 में ईरान की राजधानी तेहरान में नमाजियों से खचाखच भरी एक मस्जिद में आग लगने से लगभग 60 लोगों की जान चली गई थी।
वहीं 2005 में गुजरात के जूनागढ़ स्थित स्वामी नारायण मंदिर के पुजारी के साथ साथ चार लोगों को सेक्स स्कैंडल में गिरफ्तार किया गया था। वहीं 2006 में पाकिस्तान की कैबिनेट की तरफ से दक्षिण एशियाई मुक्त क्षेत्र समझौता को स्वीकार किया गया था। वहीं इसी के साथ हम आपको बता दें कि आज ही के दिन यानी 15 फरवरी 2008 में हिंद महासागर के तटीय देशों के नौसेना प्रमुखों का पहला सम्मेलन नई दिल्ली में संपन्न हुआ था। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि आज के दिन कौन-कौन से महान व्यक्तियों ने जन्म लिया था। 15 फरवरी साल 1872 को उत्तर प्रदेश के पूर्व राज्यपाल विलियम मेलकम हेली ने आज के दिन जन्म लिया। वहीं भारतीय साहित्यकार और लेखक राधा कृष्ण चौधरी का जन्म 1921 में हुआ था। ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित हिंदी के यशस्वी कवि नरेश मेहता का जन्म 1922 में आज ही के दिन हुआ था। वहीं भारतीय मूर्तिकार और भित्ति चित्रकार केजी सुब्रमण्यम का जन्म 1924 में आज के दिन हुआ। हम आपको ये भी बता दें कि आज के दिन संस्कृत भाषा के प्रतिष्ठित साहित्यकार राधा वल्लभ त्रिपाठी का जन्म उन्नीस सौ उनचास में हुआ था। वहीं लेखक अरुण कमल का जन्म 15 फरवरी उन्नीस सौ चौवन में आज ही के दिन हुआ। भारतीय अभिनेता आशुतोष गोवरीकर ने 15 फरवरी 1964 में आज ही के दिन जन्म लिया। तो अंत में बात करते हैं कि आज के दिन कौन-कौन से महान व्यक्तियों ने इस दुनिया को अलविदा कहा। अठारह सौ उनहत्तर में महान उर्दू कवि और लेखक मिर्जा गालिब का निधन आज ही के दिन हुआ था। वहीं 1948 में प्रसिद्ध कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान का निधन भी आज ही के दिन हुआ। वहीं 15 फरवरी 2005 में अभिनेत्री मनोरमा का निधन आज ही के दिन हुआ। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें और साथ ही साथ बेल आइकन भी जरूर दबाएं। तब तक के लिए नमस्कार।